आइए दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel yogander Maurya में आप लोगों का। तो आज दोस्तों हम आप लोगों को एक ऐसी चीज़ बताएंगे, वो हमारे फरमाइश है, हमारे पास कमेंट आया था सुंदरलाल यादव जी, बाबूपुरा डोंगरी टोला से। डिस्ट्रिक्ट का मुझे पता नहीं भाई, डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखा नहीं तो हम नहीं बता सकते हैं। ये पैरागॉन स्टार्टर जो होता है उसमें digital ampere meter one H H P single phase वाला, इनका मोटर है घर वाला, उस पर सोचते हैं कि हम पैरागॉन का स्टार्टर लगा लें, तो हमारे पास पैरागॉन का स्टार्टर नहीं है, तो हम उनको उसी आधार पर बताएंगे। थ्योरी सबकी एक जैसी होती है, आपको कनेक्शन करना है, उसी मॉडल का होता है, सब कुछ बात एक ही होती है। तो आज आपको हम दिखाएंगे जैसे कि ये हमारा BENTEX स्टार्टर होता है, ये आप, आप लोगों को दिख रहा होगा। इस पर connection one H P, one H P motor के किस प्रकार से करें, वन एच पी मोटर भी आपको दिखा दें। तो दोस्तों वन एच पी का मोटर हमारे पास ये देखिए पड़ा है जिंदल कंपनी का। इस पर इस स्टार्टर के कनेक्शन किस प्रकार से करें। तो दोस्तों ज़्यादा देर न लेते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ। आप लोग देखिए, यदि वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और आप लोग इसी तरीके से प्यार बनाए रखिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों जैसे मानते हैं कि ये हमारा रहा स्टार्टर BENTEX कंपनी का, इस पर चाहे जो भी स्टार्टर हो, थ्योरी सबकी एक जैसी होती है। इस पर कनेक्शन आप देख लीजिएगा, भैया जी का जो स्टार्ट वो स्टार्टर है उसमें रिले दूसरे टाइप में लगी है, इसमें ये वाली रिले होती है। तो हमें A one B one C one ये हमारे कनेक्शन होते हैं मोटर के, यानी आउटलाइन, इसको बोलते हैं आउटलाइन। तो यहाँ पर हम कनेक्शन कर लेते हैं। जैसे कि ये हमारा रहा मोटर, ये देखिए हमारा रहा मोटर, और इसकी ये रही केबल, इसके हम कनेक्शन करेंगे। तो इसके कनेक्शन हम कर लेते हैं। देखिए आपको इस प्रकार से कनेक्शन करना है, कनेक्शन करने में गलती ना करें।
तो हम ए वन पर बाँध लेते हैं रेड वाली वायर को, जिसे लाल बोलते हैं। अब बाँध लेते हैं येलो बी वन पर, जिसे हम पीली बोलते हैं। अब रहा सी वन सी वन पर हम बाँध लेते हैं नीली वायर को। नीली वायर को हमने इस प्रकार से कस लिया। अब हमारे सिंगल फेस मोटर के कनेक्शन स्टार्टर में हो गए हैं। अब हमको क्या करना है? अब हमको इसको देना है सप्लाई, बिजली की सप्लाई। इधर लिखा होता है line one, line two, line three, L one, L two, L three. इसमें हम कनेक्शन देंगे। तो जैसे मान लिया ये हमारी सिंगल फेस है, इसमें दो ही वायर लगेंगे। इसको हमने ऐसे निकाल लिया और इस साइड पर हम लगा लेते हैं लाइन वन पर किसी भी एक वायर को लगा लेना है, चाहे जो भी वायर हो, किसी भी वायर को लगा लेना है, किसी कलर से मतलब नहीं है। मतलब हमें इधर मोटर के साइड में कलर से होता है, बाकी इधर से कोई मतलब नहीं है। तो हमने एल वन में लगा लिया और एल थ्री में एक दूसरी वायर को लगा लेते हैं। इस प्रकार से हमने लगा लिया। अब हमें चलाएँगे तो चलेगा नहीं। अब इस पर हम कर लेते हैं कंडेंसर का कनेक्शन। ये 1 एचपी का जो हमारा समर होता है, ये वन, 1 एचपी का जो समर होता है, इस पर 36 एम एफ डी का कंडेंसर लगता है। कैपेसिटर 36, ये देखिए 36। तो इसको हम कहाँ पर लगाते हैं? इसको हम लगा लेते हैं, देखिए जो हमारा एल थ्री है और ये रेड कलर का जो वायर है और पीले, इस पर हमको देना है। तो इधर से नहीं, इधर से हम इसको कनेक्शन देंगे, चाहे इधर से भी दे दें, कोई टेंशन नहीं होती है, चाहे इधर से आप दे दें चाहे इधर से दे दें। तो इधर एक पॉइंट खाली पड़ा तो हम इधर से ही देंगे। तो इसको हम लगा लेते हैं एल टू पर कंडेंसर का एक वायर।
और एक लगा लेते हैं एल थ्री पर। ये हमारा कंडेंसर लग गया। कंडेंसर को हम यहाँ पर रखने की जगह होती है, रख देते हैं। इसको हमने इस प्रकार से रख दिया। कनेक्शन हमारे कंप्लीट हो गए। अब इसको हम बिजली में लगाएंगे। बिजली में लगाने के बाद में हम हरी बटन से चला सकते हैं और लाल बटन से, लाल बटन से बंद कर सकते हैं। हरी से चलाएंगे, लाल से बंद करेंगे। तो एक बात भैया ने और पूछी, क्योंकि वो जो स्टार्टर होते हैं उनमें एम्पियर मीटर, वोल्टेज मीटर भी होता है। तो इस पर पूछा है कि हम डिजिटल मीटर किस प्रकार से लगाएं। उन्होंने कहा है कि डिजिटल मीटर, एम्पियर और वोल्टेज मीटर किस प्रकार से लगाएं। तो इसमें आपको क्या करना है, ये हमारा रहा ampere meter, voltage, ampere meter, digital. तो इसमें देखिए एक सिटी कॉइल का ऑप्शन होता है, ये देखिए, और ये होता है पॉजिटिव निगेटिव। पॉजिटिव निगेटिव हमारे बिजली पर चले जाते हैं। ये जो सिटी कॉइल का ऑप्शन होता है, इसको हम किसी भी वायर में, जो हम ये दो वायर निकाले हैं, ये वाले जो दो वायर निकाले हैं, किसी भी वायर में हम इसके बीच से निकाल देते हैं। ये हमारा एम्पियर मीटर का कनेक्शन हो गया, लेकिन चलेगा नहीं। चलेगा कब? जब, जब हम इस पर बिजली का कनेक्शन देंगे। तो ये हमारा रहा बिजली का कनेक्शन। बिजली के कनेक्शन जो होते हैं उनको हम कहाँ पर करेंगे, तो उस कनेक्शन को हम देखिए, यदि हम सोचते हैं कि जब हम हमारी लाइट आए तो वोल्टेज बताए, तो हम यहाँ पर कनेक्शन करते हैं। ये सोचते हैं कि जब हम समर को चलाएं तभी बताए, तो हम रेड और नीली पर कर लेते हैं। तो फ़िलहाल तो अभी हम इधर ही करेंगे, वैसे हम यहाँ पर भी कर सकते हैं, लेकिन हम यहीं पर करके आप, आप लोगों को बताते हैं। तो यहाँ पर हम ये हमारा हो गया डिजिटल मीटर का कनेक्शन।
ये हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो गए। इसी प्रकार से कनेक्शन आप कर सकते हैं। यदि कोई समस्या किसी को पड़ती है तो आप हमारे चैनल पर कमेंट करें। कमेंट करके सारी समस्या को बताएँ, उसका वीडियो आप लोगों को हम बनाकर भेज देंगे। तो इसी प्रकार से कनेक्शन हो जाते हैं। अब दोस्तों, हमारी मोटर ये जो है, हमारी ये जो मोटर है, ये बाहर पड़ी हुई है। ये बोर के अंदर होती तो भी इसका हम पानी भी निकाल करके दिखा देते हैं, लेकिन ये ख़राब है, बनने के लिए आई है, बनाएँगे उसके बाद में सही होगी। भैया ने पूछा तो उसके हमने कनेक्शन बता दिए कि किस प्रकार से कनेक्शन किए जाएं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।